अस्सलामुअलैकुम guys, welcome back to my YouTube channel quick learning with Noor. आज हम william faulkner के novel the sound and the fury के सेक्शन वाइज डिटेल्ड समरी में थर्ड सेक्शन को कवर करने लगे हैं। इस सेक्शन को कॉम्सन फैमिली से बिलोंग करने वाला मिडिल सन जेसन नरेट करता है और इस सेक्शन की नरेशन जेसन सिक्स अप्रैल 1928 फ्राइडे को करता है। 1928 में एक अच्छी जुमे की सुबह का आगाज होता है और इस दिन के बाद ही यानी कि फ्राइडे के बाद सैटरडे को ही बेंजी अपने सेक्शन को नरेट करता है। उस दिन जेसन कॉम्सन अपनी मदर कैरोलिन कॉम्सन और मिस क्विंटिन के साथ लड़ाई कर रहा होता है और इसके बाद जेसन के फ्लैशबैक्स को डिस्क्राइब किया जाता है। जेसन अचानक से ही अपनी पर्सनल लाइफ हिस्ट्री और अपनी फैमिली के पास्ट के बारे में सोचना शुरू कर देता है। उसे ये याद आता है कि उसकी एल्डर सिस्टर कैडी की हर्बर्ट हेड के साथ 1911 में शादी हुई थी और जब हर्बर्ट हेड को कैडी के नाजायज बच्चे के बारे में पता चलता है तो वो कैडी को डाइवोर्स दे देता है। जेसन कॉम्सन की मदर कैरोलिन कॉम्सन कैडी को तो अपने साथ रखने से इनकार कर देती है, मगर उसकी बेटी मिस क्विंटिन को अपने साथ रख लेती है। मिस्टर कॉम्सन की अल्कोहलिज्म की वजह से डेथ हो जाती है और उसके बाद जेसन सारे घर पर कब्जा कर लेता है। हर्बर्ट हेड ने कैडी से शादी करते हुए जेसन से ये वादा किया था कि वो उसे अपनी बैंक में एक अच्छी नौकरी दिलवा देगा, मगर जब उन दोनों के दरमियान डाइवोर्स हो जाती है तो हर्बर्ट हेड अपनी दी गई इस ऑफर को भी कैंसिल कर देता है। जेसन फिर एक लोकल फार्म सप्लाई स्टोर में एक वर्कर के तौर पर काम करना शुरू कर देता है, मगर उसकी मदर कैरोलिन कॉम्सन को ये उम्मीद होती है कि एक दिन जेसन उस स्टोर को खरीद लेगा। जेसन अपनी बैंक की अच्छी नौकरी को खोने पर और फार्म सप्लाई स्टोर पर काम करने की वजह से मिजाज में कड़वा हो जाता है। जब जेसन की उम्र मिड थर्टीज यानी कि थर्टी और फोर्टी के दरमियान होती है तो वो एक मीन स्पिरिटेड मैन में कन्वर्ट हो जाता है और वो कैडी की तरफ से मिस क्विंटिन को भेजी जाने वाली पॉकेट मनी को अपने पास रखना शुरू कर देता है। कैरोलिन कॉम्सन अपने मिडिल सन जेसन से सबसे ज्यादा प्यार करती है और उस पर अंधा यकीन भी करती है। जेसन ने अपनी एल्डर सिस्टर कैडी से पंद्रह साल के अरसे में फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स चुरा लिए थे। जेसन इस एक्स्ट्रा मनी को कॉटन मार्केट में प्ले करने और मेम्फिस में एक प्रोस्टिट्यूट को पे करने पर खर्च करता था, मगर कैडी जेसन के नेचर को अच्छी तरह जानती थी और उसे इस बात पर शक होता है कि जेसन उन सब के साथ एक स्कीम खेल रहा है। इसी वजह से वो मिस क्विंटिन को चेक भेजने की बजाय मनी ऑर्डर भेजना शुरू कर देती है, जिस पर मिस क्विंटिन के साइन होना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। उसकी सत्रह साल बेटी मिस क्विंटिन एक प्रोमिस्कुअस और रिबेलियस गर्ल होती है, जिसमें अपनी मदर कैडी की बहुत सारी नेगेटिव क्वालिटीज भी पाई जाती हैं और वो अपने स्कूल को अक्सर औकात बंक कर लेती है। जेसन कई बार मिस क्विंटिन को डराने की कोशिश करता है, उसकी इंसल्ट भी करता है और उसे अपनी बेल्ट से भी मारता है, मगर डिल्सी हमेशा उसे बचा लेती है। और यहाँ पर हाउसकीपर डिल्सी दोबारा मिस क्विंटिन की प्रोटेक्टिव और मदर का रोल प्ले करती है। जेसन अपनी जॉब से घर वापस आता है और उसे कैडी और अंकल मोरी का लेटर अपनी डेस्क पर मिलता है। जेसन को अचानक से ही अपने फादर मिस्टर कॉम्सन का फ्यूनरल याद आ जाता है और उसे ये भी याद आ जाता है कि उनके फ्यूनरल पर उसने मिस क्विंटिन की देखभाल करने की जिम्मेदारी ली थी।
और इसी वजह से कैडी जेसन को कुछ पैसे भी भेजती है ताकि वो उसकी बेटी मिस क्विंटिन की अच्छे से परवरिश कर सके। कैडी के लेटर में उसकी बेटी मिस क्विंटिन के लिए एक मनी ऑर्डर आया होता है जिस पर मिस क्विंटिन को साइन करना पड़ेगा और अगर उस मनी ऑर्डर पर मिस क्विंटिन के साइन होंगे तभी उस मनी ऑर्डर को कैश करवाया जा सकता है। जेसन की सारी पुरानी चालें यहाँ पर नाकाम हो जाती हैं और उसे कुछ नया सोचना पड़ता है। जब मिस क्विंटिन अपनी मदर कैडी की तरफ से सेंड किए जाने वाले पार्सल को रिसीव करने आती है तो जेसन उसे अपनी बातों में लेकर ये झूठ बोल देता है कि इस मनी ऑर्डर में सिर्फ दस डॉलर हैं। मिस क्विंटिन के पास उसकी बात पर यकीन करने के अलावा और कोई भी चारा नहीं होता। जेसन मिस क्विंटिन को इस बात पर फोर्स करता है कि वो अमाउंट को देखे बगैर मनी ऑर्डर पर साइन कर दे। जेसन को अपने intellectually disabled younger brother Benji की वजह से एम्बेरसमेंट को फेस करना पड़ता है और उसकी ये कोशिश होती है कि वो जल्द से जल्द बेंजी को जैक्सन के मेंटल हॉस्पिटल में छोड़ आए। जेसन की अपनी बॉस अर्ल के साथ भी बहुत ज़्यादा बहस हो जाती है जो कि डिनर करने में बहुत ज़्यादा वक्त लगाता है। अर्ल जेसन पर यह इल्ज़ाम लगाता है कि उसने अपनी कार की इंस्टॉलमेंट को पे करने के लिए अपनी माँ से पैसे चुराए हैं। जेसन मिस क्विंटिन को एक आदमी के साथ देखता है जिसने रेड कलर की एक टाई पहनी होती है और वो बगैर कुछ सोचे उन्हें चेज और फॉलो करना शुरू कर देता है। जेसन मिस क्विंटिन और मैन विद रेड टाई के पास पहुंच ही चुका होता है कि अब बॉय विद टेलीग्राम आकर उसे इंटरप्ट कर देता है। वो जेसन को आकर ये बताता है कि कॉटन मार्केट में जेसन का अकाउंट दिन ब दिन नीचे जा रहा है। जेसन गुस्से में अपने घर वापस आ जाता है और टाउन में दोबारा ड्राइविंग करना शुरू कर देता है। टाउन से गुजरते हुए उसे एक फोर्ड मिलती है जिस पर a man with a red tie ने राइड किया होता है। जेसन अपनी गाड़ी से नीचे उतर जाता है और वो ये उम्मीद करता है कि वो आज मिस क्विंटिन को a man with a red tie के साथ रंगे हाथों पकड़ लेगा। जेसन को उसकी कार के स्टार्ट होने की आवाज सुनाई देती है और वो इसके अलावा कार में बजने वाली हॉर्न को भी सुनता है। जेसन अपनी कार की तरफ वापस भागता है और उसे ये पता चलता है कि मिस क्विंटिन ने उसकी गाड़ी के एक टायर की हवा निकाल दी है, जिसकी वजह से ना तो वो अब ट्रैवल कर सकता है और ना ही मिस क्विंटिन और a man with red tie का पीछा कर सकता है। जेसन अपने घर वापस जाता है। लस्टर जेसन को ये बताता है कि मिस क्विंटिन और मिसेस कॉम्सन ऊपर लड़ रहे हैं। लस्टर जेसन को ये भी बताता है कि वो मिंस्ट्रल शो को अटेंड करना चाहता है, मगर शो की टिकट खरीदने के लिए उसे क्वार्टर की जरूरत है जिसे वो खो चुका है। जेसन के पास उसी मिंस्ट्रल शो की दो एक्स्ट्रा टिकट्स होती हैं जिसकी उन्हें कोई भी जरूरत नहीं होती, मगर वो ये भी अच्छी तरह जानता है कि लस्टर के पास कोई भी पैसे नहीं है जो कि वो जेसन को अदा कर सके। इसी वजह से वो एक पुअर फेलो लस्टर की मदद करने की बजाय उन टिकट्स को लस्टर के सामने ही जला देता है। इससे आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि जेसन की नेचर कितनी ज्यादा सेल्फिश और ग्रीडी है। हाउसकीपर डिल्सी जेसन को डिनर सर्व करती है। जेसन घर में किसी के सामने भी ये मेंशन नहीं करता कि उसने मिस क्विंटिन को a man with a red tie के साथ देखा है। मिस क्विंटिन गुस्से में कैरोलिन कॉम्सन से ये पूछती है Why Jason is always so hostile to her, यानी कि जेसन हमेशा अपनी मदर कैरोलिन कॉम्सन के साथ इतनी ज़्यादा तमीज़ से क्यों पेश आता है। मिस क्विंटिन इस सारी आर्ग्यूमेंट के बाद अपने कमरे में पढ़ने के लिए चली जाती है, मगर उसके अंकल जेसन को इस बात पर शक होता है कि शायद वो घर से भागने वाली है। और इसी के साथ इस नॉवल का थर्ड सेक्शन भी खत्म हो जाता है जिसे जेसन नरेट करता है। नॉवल के फोर्थ सेक्शन को एक ओमनिसेंट नरेटर 8 अप्रैल 1928 में संडे को नरेट करता है। ओमनिसेंट नरेटर एक ऐसे नरेटर को कहते हैं जो कि सब कुछ देख रहा होता है और उसे सारी सिचुएशन की नॉलेज होती है। इन सिंपल वर्ड्स हम ये कह सकते हैं कि नॉवल के लास्ट सेक्शन को नॉवलिस्ट यानी कि william faulkner खुद नरेट करता है। 1928 का ये एक ईस्टर संडे होता है और ये दिन बेंजी की नरेशन के बाद आता है, जबकि जेसन के सेक्शन की नरेशन के दो दिन बाद william faulkner खुद इस सेक्शन को नरेट करता है। Housekeeper Dilsey as usual kitchen को मैनेज और अरेंज करती है। लस्टर आकर अपनी ग्रैंड मदर डिल्सी को ये बताता है कि जेसन बहुत गुस्से में है क्योंकि उसके रूम की विंडो को किसी ने तोड़ दिया है। बेंजी अपना ब्रेकफास्ट कर रहा होता है जबकि हाउसकीपर डिल्सी जेसन के पास आकर भी उसका ब्रेकफास्ट सर्व करती है। जेसन डिल्सी को मिस क्विंटिन के रूम की तरफ भेजता है ताकि वो उसे ब्रेकफास्ट पर बुला सके। जब डिल्सी को मिस क्विंटिन के रूम से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिलता तो वो जेसन को बुला लेती है। जेसन अपनी मदर कैरोलिन कॉम्सन की कीज लेकर आता है और मिस क्विंटिन के रूम के डोर को अनलॉक कर देता है। वो अंदर जाकर ये देखता है कि मिस क्विंटिन के रूम की विंडो खुली है और मिस क्विंटिन घर छोड़कर भाग चुकी है। जब हाउसकीपर डिल्सी को ये पता चलता है कि मिस क्विंटिन अपने घर से भाग चुकी है तो वो ये कहती है, I seed the beginning and now I sees the ending, यानी कि मैंने इस कॉम्सन फैमिली के शानदार आगाज को भी देखा था और अब मैं इस फैमिली के तबाह कर देने वाले इख्तिताम को भी देख रही हूँ। मिस क्विंटिन के घर से भाग जाने के बाद डिल्सी कैरोलिन कॉम्सन को तसल्ली देने की कोशिश करती है। जेसन फौरन से अपने स्ट्रॉन्ग बॉक्स की तरफ जाता है और उसे ये पता चलता है कि किसी ने इसे खोलने की कोशिश की है। जेसन जब उस बॉक्स को खोलता है तो उसके सारे पेपर्स वहीं पर पड़े होते हैं, मगर मिस क्विंटिन उसके सारे पैसे लेकर भाग चुकी होती है। जेसन को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो तैश में आकर शोर मचाना शुरू कर देता है और अपने घर पर पुलिस को भी बुला लेता है। उसी दौरान हाउसकीपर डिल्सी लस्टर, फ्रोनी और बेंजी को लोकल ब्लैक चर्च की एक ईस्टर सर्विस में लेकर जाती है और उस ईस्टर सर्विस में रेवरेंड शिगॉग क्राइस्ट की लाइफ और डेथ पर एक सरमन डिलीवर करता है। जब डिल्सी सारे बच्चों को लेकर घर वापस आती है तो उसे ये पता चलता है कि जेसन अभी तक घर वापस नहीं आया। जेसन मिस क्विंटिन को ट्रैक करने में शेरिफ की मदद ले रहा है और वो सुबह से शेरिफ के पास ही गया हुआ है। शेरिफ को जेसन के इस दावे पर शक होता है कि मिस क्विंटिन घर से भागते हुए उसके सारे पैसों को अपने साथ ले गई है, क्योंकि वो ये अच्छे से जानता है कि जेसन एक नॉर्मल सी जॉब करता है जिससे सिर्फ घर के एक्सपेंसेस पूरे हो सकते हैं। शेरिफ जेसन की उस वक्त तक मदद करने से इनकार कर देता है जब तक उसे मिस क्विंटिन के खिलाफ कोई ठोस सबूत नहीं मिल जाता। जेसन अपनी गाड़ी कर खुद ही मिस क्विंटिन को तलाश करना शुरू कर देता है। उसे मिस क्विंटिन की जिंदगी से कई गुना ज्यादा उन पैसों की फिक्र थी जिन्हें मिस क्विंटिन अपने साथ लेकर भागी थी। रास्ते में जेसन लोरेन के बारे में सोचना शुरू कर देता है जो कि मेम्फिस में उसकी मिस्ट्रेस है। जेसन ड्राइव करके टाउन में चला जाता है जहां पर मिंस्ट्रल शो स्टार्ट होने वाला होता है और जेसन को इस बात पर पूरा यकीन था कि मिस क्विंटिन का lover a man with the red tie इसी शो के लिए काम करता है। जेसन बड़ी बदतमीजी वाले अंदाज में एक ओल्ड मैन से मिस क्विंटिन और उसके lover a man with the red tie के बारे में पूछता है, मगर ओल्ड मैन को जेसन के इस अंदाज पर गुस्सा आ जाता है और वो वायलेंट हो जाता है। जेसन वहां से भागने की कोशिश करता है मगर वो ओल्ड मैन एक कुल्हाड़ी नुमा चीज को अपने हाथ में लेकर जेसन का पीछा करना शुरू कर देता है। मिंस्ट्रल शो का मैनेजर जेसन को इस बात का यकीन दिलाता है कि मिस क्विंटिन और उसका lover a man with the red tie वहां पर नहीं है। जेसन एक ड्राइवर यानी कि ब्लैक मैन को पैसे भी अदा करता है ताकि वो उसे जेफरसन छोड़ आए। नॉवल की स्टोरी दोबारा से टाउन की तरफ चली जाती है जहां पर लेस्टर बेंजी को एक कैरिज में लेकर जा रहा होता है, मगर सिमेंट्री में लेस्टर बेंजी को उस रास्ते से नहीं लेकर जाता जिससे टीपी बेंजी को लेकर जाता था। जब लेस्टर गाड़ी को एक अनजान रास्ते की तरफ लेकर जाता है तो बेंजी ऊंची आवाज में चीखना शुरू कर देता है। जेसन भी लेस्टर और बेंजी की गाड़ी का पीछा करता है और वो लेस्टर की गाड़ी को रुकवा कर उसके सर पर मारता है और लेस्टर को यह हुक्म देता है कि जिस रास्ते से बेंजी अक्सर जाया करता है उस रास्ते से उसे ना लेकर जाया जाए। जेसन बेंजी को चुप कराने के लिए उसे भी टक्कर मारता है मगर बेंजी चुप नहीं करता और वो चीखता रहता है। जब लेस्टर बेंजी को घर वापस लेकर आता है तो उसे जेफरसन के टाउन के वही फेमिलियर साइंस, डोरवेज, विंडोज और ट्रीज ऑर्डर्ड प्लेस में नजर आते हैं। ये सब देखकर बेंजी बहुत ज्यादा पुरसकून हो जाता है क्योंकि उसे ये पता चल जाता है कि उसे मेंटल असाइलम में ले जाने की बजाय जेफरसन के टाउन में वापस लाया गया है और जो बेंजी पहले रास्ते के तब्दील करने पर चीख चिल्ला रहा था अब वो खामोश हो जाता है। यहीं पर इस नॉवल का फोर्थ सेक्शन खत्म होने के साथ साथ नॉवल भी खत्म हो जाता है। आज के लेक्चर में हमने william faulkner के novel the sound and the fury के थर्ड और फोर्थ सेक्शन की डिटेल्ड समरी को कवर कर लिया है और उसके साथ साथ हमने इस नॉवल को भी फिनिश कर लिया है। नेक्स्ट लेक्चर में हम इस नॉवल के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ इस नॉवल को कवर कर लेंगे। So that's all for today. Thank you so much for watching this video. I hope आज का लेक्चर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। वीडियो में यूज़ होने वाले तमाम नोट्स के पीडीएफ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। The link is also pinned in the comment section, so please check it out. अगर आज का लेक्चर आपके लिए इन्फॉर्मेटिव था तो वीडियो को लाइक शेयर करके एक अच्छा सा कमेंट भी कर दें। अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि आपको हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। इंग्लिश कोर्सेज से रिलेटेड डिटेल इन्फॉर्मेशन को गेन करने के लिए आप मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं। Also you can suggest any new topic in the comment section. So guys take care of yourself. इंशाल्लाह we will meet in the upcoming video lecture. Till then अल्लाह हाफिज़।